आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है लोकसभा चुनाव समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। लोकसभा चुनाव के अंतिम दो चरणों के लिए प्रदेश में प्रचार चरम पर है। देश के छठवें और प्रदेश के तीसरे चरण में आठ लोकसभा सीटों मुरैना, भिंड, ग्वालियर, गुना, सागर, विदिशा, भोपाल और राजगढ़ में बारह मई को मतदान होगा। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने आज मुरैना और भिंड में चुनावी सभाओं को संबोधित किया। श्री गांधी ने कहा कि भिंड के युवा देश की सुरक्षा में लगे हैं, लेकिन केन्द्र सरकार इन्हें मिलने वाला हक इन युवाओं तक नहीं पहुंचा रही है। उन्होंने कहा कि श्री मोदी ने किसानों और युवाओं के साथ अन्याय किया है। उद्योगपतियों का कर्ज माफ किया है, लेकिन किसानों का नहीं। श्री गांधी आज शाम ग्वालियर में भी चुनाव प्रचार करेंगे। इधर भाजपा अध्यक्ष अमित शाह अब से कुछ देर बाद उज्जैन के खाचरौद में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके बाद श्री शाह भोपाल संसदीय क्षेत्र में पार्टी प्रत्याशी के पक्ष में रोड शो करेंगे। वहीं कांग्रेस नेता दीपा दास मुंशी ने आज भोपाल में पत्रकारों से चर्चा की। सेवानिवृत्त मेजर जनरल टीके कौल और श्याम श्रीवास्तव ने भी आज भोपाल में पत्रकारों से बात करते हुए चुनाव प्रचार में सेना के इस्तेमाल पर आपत्ति जाहिर की। कांग्रेस प्रत्याशी दिग्विजय सिंह के समर्थन में साधु संतों ने आज राजधानी भोपाल में रोड शो किया। सीहोर में भी श्री सिंह के पक्ष में कई साधु संतों ने चुनाव प्रचार किया। गुना संसदीय क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया ने आज अशोकनगर जिले के मुंगावली में रोड शो किया। वरिष्ठ भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने आज सागर लोकसभा क्षेत्र के बीना में एक आमसभा को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस की राजनीति झूठ पर टिकी है। प्रदेश में किसानों का कर्ज माफ नहीं किया गया और गर्भवती महिलाओं को केन्द्र की ओर से दी जाने वाली राशि को भी खर्च कर लिया गया। श्रीमती ईरानी के संबोधन के दौरान ही बिजली गुल हो गई। इस पर उन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा कि यही कांग्रेस की असलियत है। वहीं उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मुरैना के अम्बाह में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि ये लोकसभा चुनाव आतंक और अराजकता के खिलाफ है। श्री योगी ने कांग्रेस पर आजादी से लेकर अब तक जनता से झूठ बोलकर छल करने का आरोप लगाया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर भी मौजूद थे। लोकसभा चुनाव के छठे चरण में राज्य के आठ निर्वाचन क्षेत्रों भोपाल, ग्वालियर, गुना, विदिशा, सागर, राजगढ़, भिंड और मुरैना के लिए रविवार को मतदान होगा। इन्हीं सीटों में से एक ग्वालियर लोकसभा सीट पर पेश है एक रिपोर्ट।
ग्वालियर लोकसभा सीट को राज्य के सबसे प्रभावशाली संसदीय क्षेत्रों में से एक माना जाता है। इस सीट से देश के कई दिग्गज नेता सांसद रह चुके हैं। इनमें पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, ग्वालियर की राजमाता विजय राजे सिंधिया और माधवराव सिंधिया जैसे दिग्गज नाम शामिल हैं। ग्वालियर की राजनीतिक पृष्ठभूमि को देखा जाए तो यहाँ पर कभी भी किसी एक पार्टी का प्रभाव नहीं रहा है। इस सीट पर चार बार भाजपा, दो बार जनसंघ और आठ बार कांग्रेस विजयी रही है।
ग्वालियर लोकसभा सीट के लिए इस बार 18 उम्मीदवार मैदान में हैं। हालाँकि मुख्य मुकाबला कांग्रेस के अशोक सिंह और भाजपा के विवेक नारायण शेजवलकर के बीच माना जा रहा है। यहाँ लगभग 20 लाख मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग करेंगे। इनमें करीब बावन हजार युवा पहली बार लोकतांत्रिक प्रक्रिया का हिस्सा बनेंगे। ग्वालियर संसदीय क्षेत्र के मतदाताओं के सामने सबसे बड़ा मुद्दा पानी और रोजगार है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
भारतीय जनता पार्टी ने आज भोपाल संसदीय सीट के लिए अपना विजन डॉक्यूमेंट संकल्प पत्र के नाम से जारी किया। इसका विमोचन प्रदेश मुख्यालय में भाजपा उम्मीदवार साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने किया। संकल्प पत्र में किसान कल्याण के लक्ष्य को सुनिश्चित करने, छोटे व्यापारियों के हितों की रक्षा और डिजिटल कनेक्टिविटी का जिक्र है। इसके अलावा युवाओं के लिए स्टार्टअप के जरिए रोजगार बढ़ाने, मध्यम वर्ग के जीवन को आसान बनाने और गरीबों को गुणवत्तापूर्ण जीवन बिताने के लिए विभिन्न योजनाओं पर जोर देने की बात कही गई है। प्रदेश में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए जागरूकता कार्यक्रम लगातार आयोजित किए जा रहे हैं। इसी क्रम में कल गुना में तभी बढ़ेगी गुना की शान जब होगा शत प्रतिशत मतदान की थीम पर बाइक रैली का आयोजन किया जाएगा। रायसेन में बारह मई को होने वाले वोटिंग के लिए मतदान केन्द्रों के बाहर मतदाताओं, राजनैतिक दलों और उम्मीदवारों के पोलिंग एजेंट को मॉक पोल संबंधी जानकारी देने के लिए पोस्टर लगाए जा रहे हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। राजगढ़ में लोकसभा चुनाव को लेकर आज सामान्य प्रेक्षक ने माइक्रो ऑब्जर्वर की बैठक ली और मुरैना संसदीय सीट से बसपा प्रत्याशी करतार सिंह भडाना पर आदर्श आचार संहिता उल्लंघन के मामले में मामला दर्ज कर पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। इसके साथ ही लोकसभा चुनाव समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।